नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं बोर्ट स्काय रोज एक सेब खाओ, डॉक्टर को दूर भगाओ, ये कहावद आपने कई बार सुनी होगी पर क्या कभी आपने ये महसूस किया है कि ये कहावद सेब के फाइदे के बारे में आपको बताती है ये फल पेक्टिन फाइबर में भरपूर होता है, ये शरीर के बलड सर्कुलेशन लेवल को भी कंट्रोल रखता है इसमें कई महत्वपूर्ण, विटामिन और खनज भी शामल होते हैं, जो मजबूत और स्वस्त खड़ियों को बढ़ावा देते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं, सेब का छिलका आपकी सोच से भी ज्यादा फाइदे मंद होता है अगर आप भी सेब को छिलके रहित खाते हैं, यानि कि छिलके के बिना खाते हैं, तो समय आ गया है कि कुछ बात को आप जान ले सेब के छिलके में काफी फाइबर होता है सयुक्त राज एमिर का करशी विभाग USDA के अनुसार सेब में मौझूद अधिकांश फाइबर इसके छिलके में होता है फाइबर आपको लंबे समय तक पूर्ण रखने में मदद करता है इसके अलावा फाइबर स्वस्त हड्डियों के साथ साथ लिवर को भी हेल्दी रखता है फाइबर पाचन को बढ़ावा देने के लिए भी अच्छा माना जाता है और मदू में रोगियों के लिए बहुत अच्छा माना गया है फेफडो के स्वास के लिए सेब का छिलका काफी बहतर है सेब के छिलके में कारसेटन नामक एक शक्तिशाली यौगिक पाया जाता है जिससे एंटी इंफलिमेटरी के रूप में जाना जाता है ये आपके फेफ़डू और दिल को विभिन रोगों से बचाता है वजन कम करनी में भी सेब का छिलका काफी फायदेमंद है सेब के छिलके में मौजूद फाइबर से लंबे समय तक आपका पेट भरा हुआ रहता है जिससे आप अधिक खानी से बचते हैं इसके परणाम स्वरूप आप कम क्यालरी का सेविन करेंगे और आपका वजन घटने ल भड़ाने में मददकार होते हैं सेब का कम ब्लाइकोसेमिक इंडेक्स आपके बलड शुगर के लेवल को कंट्रोल रखता है सेब आपके दिल का ख्याल भी रखता है कुछ शोदों में पता चला है कि सेब के छिलके में मौजूद पॉलिफेनौल ब्लड प्रिशर को कंट्र और के होता है इसके अलावा इसमें पोटाशियम, फॉस्फोरस और क्यालशियम जैसे आविशक खनश भी होते हैं जो हमारे पूरे इस्त्वास के लिए फायदे मंद होता है इस अभी पोश्चक तत्व आपके दिल, मस्तिश्क, नसोत, त्वचा और हड्डियों की रक्षा कर तो अगर आप सेप का छिलका हटा देते हैं, तो अब आपके पास इसे ना हटानी का कारण है हाला कि आपको ये सुनश्प्रण करना होगा कि सेप के छिलके में वैक्स नहों, सेप को ताजा रखने के लिए विक्रेता कई बार इस पर वैक्स लगाते हैं इसलिए हमीशा झाल झाल झाल